अलो स्टुडेंट वेलकम टू क्रिप्टान टुटोरियल्स बच्छो इस वीडियो में हम लोग NCRT मैथ्स का एक्सरसाइज 7.2 का पार्ट डिसकस करने वाले हैं तो स्टार्ट करते हैं जैसा कि आपको दिख रहा होगा इसमें जो टॉपिक है अपना वो मेथड ऑफ इंटिग्रेशन है अब इंटिग्रेशन का कुछ फॉर्मूला तो इसके पहले वाले वीडियो में भी सीखा हैं हमने बट वो फॉर्मूला क्या था डारेक्ट डिफ्रें इसे कर लोगे वो तो पॉसिबल नहीं है इसलिए डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स बताएगे हैं और वो ये तीन मेथड है ठीक है और भी फॉर्मूले आएंगे बट में ली ये तीन मेथड है जिसमें से इस वीडियो में हम लोग इंटिग्रेशन बाइ फॉर्मूले में कनवर्ट हो जाएगा कौन से फॉर्मूले में उस फॉर्मूले में जो आपने लास्ट के वीडियो में सीखा है ठीक है तो देखो अब तरीका क्या होता है जैसे कभी भी कोई फंक्सन अगर दे रखा है इस टाइप से देखिए आई इस एकल टू इंटिग करना है तो हमेशा आपन क्या करते हैं इंटिग्रेंट के अंदर जैसे यह आपका इंटिग्रेंट हो गया ठीक है इसके अंदर किसी को भी टी मानोगे जरूर नहीं है इंटिग्रेंट के अंदर ही कभी कभी रेंडम भी चीज़ों को आपन टी मानते हैं तो इस चीज़ पर क्या करते हैं आया बात समझ में किसको मानेंगे वो अलग चीज़ है अभी मैं क्या बोल रहा हूँ पहले ये सीखो कि T मानने के बाद क्या करते हैं तो मान लेजे अपने Fx को T माना ठीक है क्योंकि ये काम हर एक question में करना है कि आप किसी को T मानोगे और फिर जो काम करोगे वो हर एक question में करोगे तो वो चीज़ पहले सीखो कि T मानने के बाद करती क्या है जैसे Fx को T माना आप इसको तुरंट differentiate करोगे Fx का derivative क्या हो गया F dash of X ठीक है आपने X के respect में किया है इसलिए Dx T का derivative क्या हो जाएगा DT हो जाएगा अब ये जो integration था इसके अंदर आप इस चीज को replace कर दीजे अब देखो F dash of X Dx क्या होगे आपका DT और Fx के बदले क्या रख देंगे T रख देंगे हुआ क्या अब ये जो integrant था ये पहले integrate नहीं हो रहा था ठीक है अब ये integrate हो जाएगा अब T DT अब ये देखो पहले यहाँ पे आप किसके respect में integrate कर रहे थे X के respect में अ इसके respect में आप integrate कर रहो उसको हम लोग demi variable नाम देते हैं यहाँ पे आप X के respect में integrate कर रहो यहाँ आप T के respect में ये तो अपना formula है ठीक है ये हो जाएगा आपका T square upon में 2 plus में C ये तो जिपकाना ही होता है C अब answer आप T के term में तो दोगे नहीं क्योंकि T तो कुछ भी नहीं ह T की value क्या है Fx तो यहाँ से आप लिखोगे 1 upon में 2 F square X plus में C ये आपका substitution है आपका substitution है तो इस tip के लिए होना चाहिए किसी को भी आपन T मानेंगे और जिसको भी T मानेंगे उसको फिर differentiate करेंगे then आप dummy variable को change करो तो अंदर वाला भी सब कुछ अगर T के यहाँ पी DT आया है अंदर सब कुछ T के term में होना चाहिए ठीक है यह आपका method है अब आप दीरे दीरे practice करोगे तो आपको पता चलेगा कि किसको T मानते हैं आया बाद समझ में अब जैसे last जो एक formula आपको last time मैंने बताया था आपको अगर याद हो कि if वही मैं formula लिख रहा हूँ integration of fx dx is equal to gx plus c then integration of f of ax plus b dx is equal to g of ax plus b 1 upon a plus c अब यह देखो proof कहां से होगा ठीक है देखें अब इसको integrate करना है इसके अंदर ना आपन ax plus b को T मान रहे हैं और भी आपका constant है तो मैंने इसको T मान लिया ठीक है अब जिसको T मानते हो उसको क्या करोगे डिफ्रेंसेशन तो a x का derivative 1 हो जाएगा x के respect में इसलिए dx a constant है तो constant x का derivative क्या होगा 1 होगा बट किसके respect में differentiation किया है variable x है तो साथ में dx b is a constant इसका derivative 0 हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा आपका dt क्योंकि t का derivative 1 होगा और variable t है इसलिए dt अब अंदर replace करते हैं अंदर सारा देखो f of a x plus b के बदले t dx के बदले क्या रखोगे dt upon में a तो 1 upon में a तो यहां आ गया this is dt तो 1 upon में a integration of ft next step देखिए 1 upon में fx dx के आया यहां पे gx आया था clear न तो उसी तरह से ft का t के respect derivative क्या होगा यह gt होगा so this is dt plus c एक step और आप substitution कर सकते हो अब t की value ले जाके यहां चिपका दीजे t क्या था अपना a x plus b तो 1 upon में g times a x plus b plus में c यही आपका यही मैंने आपको लिखाया था last time तो हमेशा substitution में ध्यान देना है पहला point की t मानिए और जिसको t मानोगो इसको differentiate करोगे then आप variable को change करते जाओ अब इसी concept से अब यह जो आपको मैंने last lecture मेंने यह formula डिरेक्ट लिखवा दिया था मैंने proof नहीं करवाया था उसका proof आपका यहां पे sin mx कर लोगे इसका integration sin x का integration क्या होता है minus cos x तो यहोगा minus 1 upon में m cos of mx plus c डिरेक्ट लिख देंगे आपन इसमें कुछ नहीं करना है अब यह second देखिए second question integration के अंदर 2x sin के अंदर x square plus 1 अब इसको integrate करते हैं अब देखो बच्चो अब यह आपका integrand है अब आपको सोचना है कि किसको t माने ताकि यह formula में convert हो अभी यह कोई formula नहीं है जो आपने last lecture ने पारा है अब सोचो अब इसमें से ऐसी चीज़ को t मानो ना कि जिसका derivative कहीं ने कहीं dx के साथ club हो जाए और वो अपना dt वगेरा बना ले उस तरह की चीज़े तो अगर आपन थोड़ा दिमाग लगा है तो let कीजिए x square plus 1 is equal to t x square का derivative 2x variable x है तो so dx 1 का derivative 0 और right side में क्या आ जाएगा अब देखे 2x dx उपर क्या बना लेगा dt और sine के अंदर क्या है x square plus 1 तो यह क्या बना लिया तो finally यह आ गया minus में cos t plus c value को resubstitute करो minus में cos e के बदले x square plus 1 प्लस यह आपका answer होगा तो लेड़े बच्चों यह बुरा part है आपका होना चीज़े यह सब चीज़े बहुत high five चीज़ नहीं है बस सोचना यह है पहला step अभी आप देरे देरे practice करोगे तो और चमकेगा यह कैसे सोच रहे हैं मगर पहला चीज़ यह सीखो यह put करने के बाद क्या कर रहे है यह step आपको आना चाहिए पता चला यह सोच लिया और इसके बाद ही नहीं पता है क्या क्या करेंगे तो इसके अंदर पता चला फिर किसी को किसी t के बदले आपन एक नया variable g put कर रहे है ऐसा भी हो सकते बट फाइनल आंसर x के टर्म में बोलोगे जैसे यह जो part है देखिए integration of 10 to the power 4 में under root of x say k square under root of x upon में under root of x देखो भी इसको कैसे solve करेंगे अब इसमें न मैं थोड़ा दो substitution करके आपको दिखा तो although यह एक में भी हो जाएगा मतलब किसी एक के बदले मैं t put करो वहां से भी यह solve हो जाएगा बट मैं दो पार substitution करके आपको समझा रहा हूँ इसको सबसे पहले put कीजिए root x is equal to t जिसके बदले t put करते हैं उसको differentiate करते है root x का derivative मैं उमीद कर रहा हूँ सबको आता होगा that is one upon me to root x variable is x so dx is equal to dt यह i चल रहा है i is equal to अंदर जड़ा replace करें तो dx upon me root x आपको यहाँ पे दिख रहा है यह देखो dx upon me root x यहाँ भी बनेगा dx upon me root x तो यह क्या बन गया आपका 2 dt integration of 10 to the power 4 यहाँ क्या बना x square t और dx upon me root x यह 2 का factor आ गया this is dt यह ले रहे चीजे यह part बना आपका अब यह बन गया अब इसमें वापस से अपने को आगे substitution करना है अभी तो यह कोई formula नहीं बना क्या substitution करेंगे तो put करेंगे 10t is equal to 10t इसका difference is in 10 का x square t dt is equal to dg अब i is equal to देखो तू आगे आपका यह 10t के बतले हमने g put किया बच्चो तो g to the power 4 x square t dt इसके बतले dg मैंने 10 को ही क्यों g put करा क्योंकि 10 का derivative x square होता है यह पता है और c square dt club करके अपना यह dg में चला जाएगा मतलब ऐसे चीजों के बतले t put करो या g put करो substitution करो जिसका derivative कहीं ने कहीं integrant के अंदर present हो थोड़ा आसान होता है यह 2 times integration of g to the power 4 dg तो 2 times g to the power 5 upon में 5 plus में c अब यह सारी value आप वापस से resubstitute करों यह तो answer नहीं होगा क्या होगा फिर देखो 2 upon रखागा g के बदले क्या रखोगे? 10 t g के बदले क्या रखोगे? 10 t और t के बदले क्या रखोगे? root x तो पूरा अगर put करो तो 10 root x की power में 5 plus में c this is your answer और अगर second method इसका देखे बच जाओ तो direct is question में आप put कर दीजिए 10 root x is equal to t इसके बदले t put करो अगले ही step में answer आ जाएगा ये क्या हुआ? एक ही substitution में काम हो गया मगर मैंने आपको बोला था कि कभी कभी integration के अंदर आपको दो substitution भी करने पर सकते हैं जरूर नहीं ये एक ही से आ जाएगा तो उसके लिए मैंने ये step आपको समझा रहा है आगे बढ़े हैं जो आपका फोर्थ question है जो आपका फोर्थ question है इस इंटिग्रेशन ओफ 10 inverse x upon में 1 plus x square अब देखो बच्चो अब यह question में न देख के आपको पता चल जाना चाहिए देखते ही दिमाग में चमक जाना चाहिए 10 inverse x का derivative क्या होता है 1 upon 1 plus x square तो put कर दीजिए 10 inverse x के बदले t अब जिसके बदले t put करते हैं इसको differentiate करेंगे साथ में क्या आएगा d x और इधर क्या आगया d t ले जाके replace कीजिए sine of 10 inverse x is equal to t dx upon 1 plus x square this is sine t के derivative की बात करें minus cos t बहुत बारा आचुक है गल्लू को वापस से put कर दीजिए e के बदले ले ने चीजिए यह पूरा पार्ट आगया तो मैंने आपको substitution method का overview दिया है कि काम क्या करते हैं तो आप किसी के बदले t put करोगे then उसको further differentiate करोगे और फिर वो अपना extended formula में convert हो जाए अब इसी substitution method को use करके न बच्चों कुछ formula आपको मैं derive करवा रहा हूँ और वो formula आपको याद रखना परेगा सबसे पहला तो यही है आपका integration of 10X TX अगर आप proof देखो नीचे दे रखा है पूरा NCRT में NCRT में ऐसी कोई चीज नहीं है जो नहीं दे रखा है तो बस वो पढ़ने आना चाहिए और वोही काम मैं आपको guide कर रहा हूँ अगर देखो basically तो मैं वोही काम कर रहा हूँ NCRT बस आपको पढ़ना सिखा रहा हूँ तो 10X आ गया आपका 10X के बदले sinX upon में cosX तुरंत क्या put करेंगे formula में देखो sinX upon में cosX आ गया TX यह 10X को कैसे integrate करा है तो आप इसमें let करो cosX is equal to T put किरा इसकी को differentiate करते है minus sinX TX this is equal to T T अब I के बदले देखो जरा क्या आ गया sinX DX के बदले क्या आ गया minus में T upon में minus of integration के अंदर T upon में T इसका integration क्या होगा minus में L and T भी बोल सकतो आप log T भी बोल सकतो मगर mod के साथ क्योंकि log के अंदर हमें साथ positive number minus में log of mod के अंदर cosX यह minus आप cosX की power में लेके जा सकते हो यह बना देगा आपका log mod के अंदर take X कैसे कि आप power के अंदर आपने पढ़ा है ने यहाँ पे जो भी चीज होता है वो P की power में चला जाएगा न log की property होता है महां से आप यह दिमाग में राख सकते हो जैसे 10X आया similarly आपका cortex का भी integration होगा समझ रहे होगा आप अब cortex यह तो इतना तो होना चाहिए ना बच्चों से 10X बता दिया आप cortex खुद से ही कर लो क्या करो के cortex के अंदर बच्चों उसको लिख दीजिए cosX upon sinX dx और let कर लिजिए sinX is equal to t के लिए differentiate करो cosX dx is equal to dt ले जाके सारा put कर दीजिए this is dt upon t यह बना आपका ln of mod t मैंने ln लिख दिया आप चाहो तो log भी लिखता है तो कोई दिख रहे है मैं ln e अब लिखता हूँ mod के अंदर sinX plus t कभी कभी क्या होता है log mod नहीं रहता है sinX ही रहता है अब आप option देखो फिर option में आप कोई option में mod लगाई नहीं है तो फिर आप बिना mod वाला भी answer बोल साट integration of cortex को पूछता है क्या बोलोगे log sinX mod लगाना भी जरूरी है एक तरह से क्योंकि log के अंदर में हमेशा positive number यह आएगा तो यह भी formula आपको याद रखना again integration of secX देखिए अब formula का proof अब यह जो secX का formula है न बच्चों यह भी आपको याद रखना इसके proof में न अब इसको one upon में cosX लिख दोगे किसको T मानोगे कुछ ऐसा ही नहीं T मानने के लिए यहाँ पर एक step का थोड़ा thought चीजे हैं उपर नीचे आप multiply कर दो secX plus 10X नीचे भी क्या आएगा बच्चों secX plus 10X कर सकते हैं यह का याद रखेगा यह proof अभी कभी direct board में आ जाता है यह उपर नीचे multiply कर दिया आप जो आप T मानोगे न वो secX plus 10X को ही T मानोगे तो मान लिया आपने T, then इसको further differentiate करेंगे जो step है अपना तो secX का derivative क्या होगा secX into 10X 10X का derivative क्या होगा sec square और दोनों के बदले इधर आ गया dx is equal to dt देखो इस पार्ट में से secX common निकल रहा है तो common आ गया अंदर क्या बना 10X plus secX this is dx is equal to dt पूरा चीज़े होगा ले जाके सारा replace कीज़े यह जो solve कर रहेते हैं आपत उपर देखो numerator क्या बना उपर देखे numerator जो आपका बनेगा that is dt नीचे बना आपका t और यहां से जो answer आएगा that is log of mod t let's see finally log of mod के अंदर secX plus 10X plus में this is your answer जो next है आपका fourth part उसको देख लीजे एक बार इसमें क्या करना आपको secX में secX उपर नीचे multiply कर दीजे secX minus cortex नीचे भी आएगा आपका secX माइनस में cortex उपर क्या बन गया tX इसको t मानोगे secX minus cortex को इसी को t मानेगे अब next step फिर fix है जिसको t मानते उसको क्या करते है differentiate अब मैं यह मान रहा हूँ कि आपको यह derivative आता होगा नहीं आता है फिर देखका थे secX का derivative minus में secX into cortex cortex का derivative minus sec square X sec square X साथ में इदर क्या आ जाएगा बच्चो tX is equal to is factor इसमें से secX आपका common आया और अंदर बना secX minus cortex tX is equal to dt ले जाके सारा replace कर देजें जैसे ही ऊपर देखो अभी यहाँ पर क्या बना ऊपर? dt बन गया और नीचे क्या बना? t t के बदले value replace करोगे वही चीज है log of mod के अंदर cosec X minus cortex plus this is your answer यह जो आप formula आ गया कौनसा formula 10X का integration cortex का integration secX का integration cosec X का integration वो यह आपको चार याद रखना है यह standard formula समझ के आपको याद रखना है और भी standard substitution है जो आगे के chapters में आएंगे अब यह NCRT जिस pattern में है उसी pattern में चीज़े समझाता जा रहा हूँ तो मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बोल रहा बस जो जो चीज़े है वो मैं समझा रहा हूँ तो वह आपको ध्यान रखना है ठीक है अब उस example है जिसको कि अपन discuss करने वाले है जिसमें पहला एक्जामपल है आपका integration of sin qx cos square x bx अब देखो type समझो मतलब questions का तरीका समझो इसको तो मैं solve करी दोगा बट इसके अलाबा और भी चीज़े जो मैं इस question से आपको समझा सकता हूँ वही मैं समझाने की courses कर रहा हूँ अब जैसे यहां sin x है cos x है दोनों का power integer है इस तरह के चीज़ों में question काम आता है एक concept काम आता है जैसे sin x की power m है आपका और cos x की power n है dx where m and n are integer clear न अब देखो अगर आप यहां पे sin x को t मानते हो एक cos x तो इसके साथ cos x dx dt हो जाएगा समझरों चीज़ों अगर आप cos x को t मानते हो एक sin x dx हो cos x को t अगर मानोगे तो उसका derivative क्या आएगा sin x minus के साथ sin x dx is equal to dt so sin x dx कलब हो जाएगा minus dt clear ना चीज़े मतलब दोनों में से किसी को भी आपन t मान सकते हैं यह point समझो पहने किसको माने जिससे काम असान होगा अपना तो जो भी आपका इसमें से even number होना power में इससे उसको t मानो if n is even then cos x is equal to t case 2 if m is even then sin x is equal to t clear ने चीज़े आप यहां से देखें क्या करेंगे देखो अभी इसको सके power में यह odd हुआ यह even हुआ अगर दोनों even हैं दोनों even हो गया तो किसी को भी मान लेजे अगर दोनों even हो गया तो आप अगर sorry अगर दोनों even हो गया तो तो फिर आप वो trigometry identities वगेरा यूज़ का किसी को भी अगर आप T मानोगे ना फिर काम नहीं चलेगा आपका आया point मैं क्या बोल रहा हूँ ठीक है उसके बारे हम बादे बात करेंगे अभी यह किस है तो मैंने इसमें लेट कर रहा हूँ cos x is equal to T तो minus में sin x dx is equal to dt देखो अब i is equal to x sin x dx हो गया इदर तो minus यहां आगया dt और cos x के बदले T बोला था तो T a square एक क्या बना बचा यहां पर एक sin तो dx के साथ चला गया sin square बना sin square x को क्या लिख सकतो 1 minus cos square this is 1 minus T a square finally देखो क्या बना T a square इस minus को भी न आप अंदर भेज दीजे this is T a square minus 1 dt clear है अब यह आपका convert हो जाएगा दो integration में कुछ इस तरह से T to the power 4 dt minus में T a square dt यह बना आपका T to the power 5 upon में 5 minus में T cube upon में 3 plus में C अब T के बदले आप cos x ले जाके चिपका दीजे यहां पर बना 1 upon में 5 cos x की power 5 minus 1 upon में 3 cos x की power में 3 plus में C यह आपका answer होगा ठीक है आया point समझ पेट मैंने क्या बोला आपको कि दोनों का power देखिए अगर जो भी even है उसको T मानिए अगर दोनों even हो गया तो तो क्या करेंगे आपन तो identity को use करेंगे कौनसी identity trigometric identity mainly sin to theta का formula use होता है मैं उस zone में अभी नहीं जा तो ठीक है अब second example पे आप देए second है आपका integration of sin x upon में sin of x plus a dx ठीक है बच्छा देखो तरीका यही है आपका कि आप x plus a को t मानोगे ठीक है यहां से क्या बना differentiate करेंगे dx x का derivative dx a constant की तरह काम करा dx is equal to dt sin के अंदर x के मदले क्या रखोगे p minus a और नीचे sin t dt यह लेड़े चीज़े अब देखिए उपर sin a minus b का formula अपलाई करो बच्छो sin a cos b minus में cos a sin b और नीचे क्या बना sin t साथ में इसको दो integration में convert कर लीजे तो यह बना आपका cos a p t minus में यहां सा अगर देखो sin a cos t upon में sin t this is cot t cot t और यहां पे cos a dt अब इसको मत लिख देना sin a cos a का integration sin a लिख दिये गलत हो गया न यह constant है तो cos a किस की तरह काम करेगा constant की तरह किस के respect में t के respect में तो integration किस के respect में करनी है t के respect में तो यह जो चीज है पूरा का पूरा यह किस की तरह काम करेगा constant की तरह काम करेगा तो इसको अपन ने बाहर लिया integration के integration of dt क्या हो गया t आ गया minus में sin a constant की तरह काम करेगा बाहर ले लिया और cost cot t है आपका cot t अभी उपर formula पर है log में mod के अंदर sin t अब value बस replace कर दीजे t के बदले x plus a this is x plus a साथ में cos a minus में sin a log के अंदर mod में sin p के अंदर x plus a plus में c यह आपका final answer है this question में next question है आपका third बच्चों integration of dx upon a 1 plus 10x again 10x को लिख दिया sin by cos LCM ले लिए सारा यह step बना इसे बस एक step का click है यहां के बाद cos x बना और नीचे है बच्चों cos x plus में sin x dx देखो आप यह cos x है यह आई चल रहा आपका सोचने का इसमें तरीका यह है न अब यह आगे भी आपको दिखेगा इस तरह का question two से open multiply करो बना two cos x नीचे क्या बना cos x plus sin x कुछ दिखा कि आपने two यहां पे extra दे दिया तो one by two कर दिया साथ में और यहां पे यह आपका dx तो ही है देखिया one by two integration इस two cos x को कैसे use कर सकते हैं आप देखो cos x plus sin x sin x add किया subtract किया और cos x नीचे लिख दिया आपने cos x plus sin x और साथ में dx के लिए आप देखिया one by two दो integration में इसको convert कर लिजे एक तो बना integration of cos x plus sin x इसको एक साथ रखिये इस पूरे पार्ट को किस पूरे पार्ट को इस पूरे पार्ट को एक साथ रखिये और इस दोनों को एक साथ रखिये मतलब cos x minus sin x minus sin x एक साथ cos x plus sin x एक साथ के लिए देखो cos x plus sin x नीचे भी क्या है cos x plus sin x प्लस में साथ में क्या आगया आपका डी एकस की लिए चीज आप यह देखे वन बाई टू ब्रैकेट के अंदर इंटीग्रेशन ऑफ डी एकस प्लस इंटीग्रेशन ऑफ अब इस चीज को इंटीग्रेशन करने के लिए क्या करना है वह आपको एक स्टेप का बस दिमाग को फोरा सा दिमाग लगाऊगे न तो आपको दिख जाएगा क्योंकि एक स्टेप अगर आप सोचोगे तो दिख जाएगा आपको वन बाई टू देखो इंटीग्रेशन अब डी एक्स क्या होगा इसका इंटीग्रेशन के लिए अगर आप उट करों कॉसेx अगर्णाटस की बादले टी दिखो इसको जब डिफरेंसीट करोगे तो कॉसेx का डेरिवेटिव माइनस साइनेक्स साइनेक्स का डेरिवेटिव कॉसेx दिखा कुछ साब अब तो दिख गिया होगा dx is equal to d यह उपर ही तो उसका derivative लिखा है तो integration of उपर क्या बन गया? dt क्योंकि cos x minus sin x dx is equal to dt नीचे क्या बना? t बन गया तो 1 by 2 bracket में x plus इसको लिखेंगे log of mod t और a value replace करोगे मैं एक ही बार में लिख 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 यह आपका अब इसी में सोचो और भी क्या हो सकता है इसी में और type क्या बन सकता है माल लेजे इसी में एक question होता मैं बस लिख रहा हूँ यहाँ तरीका समझाने के लिए माल लेजे उपर हो जाता आपका sin x और नीचे again बन गया sin x plus cos क्या करते हैं इसको बच्चो बस फिर से 2 से उपर नीचे multiply कर दिया next step क्या होता अब 2 sin x को लिखना है तो थोड़ा सोच के देखो अब की बार cos x add करा और cos x subtract करा यह sin x तो यही है और नीचे बन गया आपका sin x plus cos x again दो integration में इसको convert कर दो next step में आपका answer आजाएगा ति यह basically thought process यह integration है बहुत important है formula आप कितना भी रटलो बड़ जब तक thought process बहुत ज़ादा दिमाग में नहीं रहेगा तब तक आप question को execute नहीं कर पाऊगे execution आपकी उतनी perfect नहीं हो पाएगी इसलिए questions के साथ जो यह जो तरीका समझाया जा रहा है वो जरूर दिमाग में रखे formula तो याद रखना ही रखना आपको बिना formula के तो integration में कुछ होई नहीं सकता बिना formula के तो integration में कुछ होई नहीं सकता formula तो रटना ही चाहिए आपको बड़ साथ में यह तरीका भी आपको याद होना चाहिए ठीक है बच्छो यह कुछ substitution method था उससे related कुछ questions थे मैं यहाँ पर इस video को खतम कर रहा हूँ next video जो आपकी होगी उसमें आपन इसके solution के बारे में next video जो आपकी होगी उसमें इसके solution के बारे में आपन discuss करेंगे वो सारी चीज़े मैं आपको समझाऊंगा और उसके बारे में आपन discuss करेंगे ठीक है बच्छो यहाँ पर मैं इस video को खतम कर रहा हूँ stay tuned on crypto tutorials please like the video, subscribe the channel and hit the bell icon for instant notification thank you very much